हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Quarantine और Ehteraz के बारे में। अगर आप Qatar से छुट्टी जा रहे हैं या तो छुट्टी से Qatar आ रहे हैं या तो आप नए वीज़े पे आ रहे हैं, फिर भी आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं देखते हैं तो आपको हो सकता है आने वाले वक्त में आपको नुकसान उठाना पड़े। क्योंकि बहुत सारे लोगों को देखा गया है Quarantine ख़त्म होने के बाद भी जो उनका Ehteraz है वो येलो रह जाता है, या तो Quarantine में वो रहते हैं उस वक्त उनका Ehteraz ग्रीन रहता है और जैसे बाहर आ जाते हैं Quarantine से उनका Ehteraz का जो स्टेटस है वो ग्रीन से येलो हो जाता है। क्यों होता है, किस लिए होता है और इसको कैसे सॉल्व करना है, इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले बता दें, अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको इस चैनल पर इस तरह के वीडियो मिलता है और आने वाले वक्त में भी मिलता रहेगा। नंबर वन पे बात कर लेते हैं, अगर आप Qatar आ चुके हैं या तो आने वाले हैं, अगर आप Quarantine में जाते हैं और आपके Ehteraz पे जो अभी देख पा रहे हैं आप स्क्रीन के ऊपर, अगर आपसे पूछा जाता है सेट Quarantine लोकेशन, तो आपको Quarantine का जो लोकेशन है उसको सेट कर लेना है। दूसरे नंबर पे अगर आपको Quarantine से डिस्चार्ज कर दिया जाता है, उस टाइम में आपको डिस्चार्ज जब किया जाएगा उस वक्त आपको Ehteraz app को एक बार खोलना है। खोलने के बाद आपको चेक करना है आपका Ehteraz app अपडेट है या नहीं अपडेट है। ये चेक करने के लिए आपके मोबाइल में इंटरनेट होना ज़रूरी है, तभी आपका Ehteraz अपडेट दिखाएगा। चेक करने का तरीका बताने से पहले आप लोगों को बताते चले, जिन लोगों को Quarantine से डिस्चार्ज कर दिया गया है, Quarantine से छुट्टी मिल चुका है, फिर भी उनका Ehteraz येलो रह गया है, या तो उनका Ehteraz Quarantine के अंदर ग्रीन था आते वक्त में, बाद में उनका Ehteraz अपडेट हुआ तो उनका येलो हो गया। तो इसको कैसे चेक करना है आपको बता देता हूँ। Quarantine से आने से पहले चेक करना है, अगर फिर भी आपका येलो ही रह जाता है तो उसका सॉल्व कैसे करना है आगे आपको बताऊंगा। Quarantine से आने से पहले आपको एक बार Ehteraz app ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक छोटा सा लॉक है, ये लॉक आपको येलो में दिख रहा है, ये येलो से आपको ग्रीन में करना है। ग्रीन में करने के लिए आपके मोबाइल में नेट होना चाहिए, जब भी जाके ये अपडेट होगा। अगर ये अपडेट हो जाता है फिर आपका जो येलो रहेगा वो येलो ही दिखाएगा, अगर ग्रीन हो गया तो ग्रीन दिखाएगा। अपडेट करने के लिए आपके मोबाइल में नेट होना चाहिए। नेट आप इसको देते हैं, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा देर प्रेस करके रखेंगे तो अभी आप देख सकते हैं मैं प्रेस कर रखा हूँ। उसके बाद देखेंगे तो ये लॉक लग गया। लॉक लग गया तो यानी ये अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के आपको कुछ सेकंड वेट करना है, उसके बाद आपका जो स्टेटस है ये चेंज हो जाएगा, येलो से ग्रीन हो जाएगा। इस तरीके से आप Quarantine से आने से पहले एक बार ज़रूर चेक कर ले। और जो लोगों को Quarantine से छुट्टी मिल चुका है फिर भी उनका Ehteraz में येलो रह गया है,
इसको हल करने के लिए उनका जो लास्ट टेस्ट होता है वो अपडेट नहीं होता है। अपडेट करने के लिए वहाँ के जो डॉक्टर होंगे उनसे कांटेक्ट करना होगा, तभी जाके उनका जो लास्ट कोरोना टेस्ट होता है उसको अपडेट किया जाएगा। उसके बाद उनको ग्रीन Ehteraz देखने को मिलेगा, नहीं तो उनका ग्रीन नहीं होगा। Quarantine में से बाहर निकलने से पहले जो मैं तरीका बताया उस तरीके से आप अपने Ehteraz app को अपडेट करके चेक कर ले, आपका जो लास्ट टेस्ट हुआ था कोरोना का वो अपडेट आपके Ehteraz में है या नहीं है। दोस्तों आज की थी ये वीडियो, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से कुछ जानने को मिलेगा, कुछ सीखने को मिलेगा। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you for watching.